एक बार फिर शेज स्वागत है आपका अपना चैनल हरी क्रिप्टो कोई अक्सवाइज जेड में आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे पाई ब्लोक्चेन के बारे में जी हैं पाई नियकर के अंदर पाई ब्लोक्चेन के बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है यहां और आपको पूरा रिकोड भी यहां पर प्लोक्चेन के अंदर दे सकते हैं वह भी में आपको एश वीडियो के अंदर पूरी इस टेच बाई इनफ्रमेशन दूंगा यह दि आपने पैक टेप दी जाती है ताकि आप लोगों का किशी परकार का कोई कनिफूजन नहीं हो तो शिंपली मैं यहाँ पर अपनी पाई ब्लोक्चेन को ओपन कर लेता हूँ पाई ब्लोक्चेन यहाँ पर हमारा ओपन हो रहा है कुछ प्रोशेस भी अभी हो चल रही है इसके अंदर तो यहाँ पर पाई ब्लोक्चेन हमारा ओपन हो गया जिया आपके सामने कुछ ऐसा एंटरप्रेस खुल गया होगा यहाँ पर आपको इसकरिंग को ओपर दिखाई दे रहा है पहले हम मिनट से पहले यानि जब पाई नेटवर्क मिनट के अंदर लाइव नहीं हुआ था उसे पहले हम अपने पाई ब्लोक्चेन को अपन करते थे तो हमें यहाँ पर मिनट का कुछ भी दिखाई नहीं देता था लेकिन अब हमें यहाँ पर Minute को लेकर भी दिखाये दे रहा है आपको स्क्रिंग को अपर दिखाये दे रहा है टोटल यहाँ पर Pi Coin 0 है यानि हमने अभी तक हमारे Pi Coin है वो Pi Wallet के अंदर ट्रांसवर नहीं हुए और हमने कहीं पर भी अपने Pi Coin का ट्रांसवर अभी तक नहीं किय है तो हमें यहाँ पर अभी 0 दिखाये दे रहा है और भी हम इसके अंदर देखते है Pi Blockchain के अंदर हमारा जितना भी रिकोर्ड होता है हम जितने भी Pi कौन का यहाँ पर ट्रांसवर करेंगे Pi to Pi सारा रिकोर्ड आपको Pi Blockchain के अंदर दिखाई देगा जिया और Pi Network की सबसे अच्छी बात यह है कि Pi Network की अपनी खुद की Blockchain है जो की बहुत ही अच्छी बात है और Pi Network के अंदर ये Blockchain किस परकास चे काम करती है तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ Pi Network की ही नहीं बलकि किसी भी केरेंशी हो उसकी Blockchain बहुत ही important होती है जी है किसी भी यहाँ पर केरेंशी के अंदर ये जी हम उसके लेंदेनिया पूरा रिकोर्ड ब्लोक्चेन टेकनोलोजी के ओपर काम करेगी तो उसे बड़े शे बड़े हेकर के लिए भी हेक करना बहुत स्किल है तो यहाँ पर हम कह सकते हैं Blockchain टकनीकी बहुत ही यहाँ पर सुरुक्षित और शिकोर ब्लोक्चेन टकनीकी है अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर अपने Pi कोन का हम किस परकास यहाँ पर लेंदेन की है या जितना भी हमने Transfer किया है या Transfer नहीं किया उन सब का यहाँ पर ट्रांजेक्शन और बुक्स तो यहाँ पर सब कुछ आपको यहाँ पर अपडेर देखी कि क्योंकि पाई नेटवर्ग मिनेट के अंदर लाए होगा तो हम अपने पाई कॉन का टांसवर भी करेंगे payment भी करेंगे सारी process आपको यहाँ पर ब्रोक्चैन के अंदर दिखाए दे देगी पूरे पाई कॉन की तो हम आज हम इस वीडियो केंदर करने वाले अपने पाई कॉन को यहाँ पर पूरे टेस्टिंग करेंगे कि हम किस परकास यहाँ पर अपने पाई कोन का टांसवर देख पाएंगे तो इसके लिए आपको जाना होगा सब़से पहले पाई वॉलेट के अंदर तो SIMPLE मैं पाई वोलेट के अंदर जाता हूँ उसके बाद अगर की PROCESS आपको बताता हूं कि किस प्रकास आप चेक कर पाएंगे अपने जितने भी यहाँ पर ट्रांस्वर की है पाई कौन का या नहीं भी की है तो भी आप इसे शिंपल तरीकी शेक कर सकते तो चलिए चलते हैं पाई वॉलेट के अंदर पहले तो यहाँ पर मैं Pi Wallet के ओपर अभी कलिक करता हूँ, Pi Wallet पर कलिक करते ही, यहाँ पर कुछ प्रोसेस हो रही है, यहाँ पर हमारा Pi Wallet ओपन हो गया है, तो यहाँ पर हमें अपनी प्राइवेट की डालना है, यदि आपने पहले Pi Wallet को क्रेट कर लिया है, तो आपको यहाँ पर यहाँ पर तो मैं अपना पहले private की इसके अंदर डाल लेता हूँ तो यहाँ पर मैं अपना private की डाल लेता हूँ फिर आगे हम बात करते हैं कि किस परकार चेम अपने कोन का transaction देख सकते हैं पाई वॉलेट के अंदर अपनी private की डालने के बाद आपके सामने आपका पाई वॉलेट ओपन हो जाएगा आपको ऐसा enterprise दिखाई देगा जी हैं अब आप पाई वॉलेट को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर इसक्रिंगों पर दिखाए देर होगा पहले अभी test net लेकिन अब यहाँ पर आपको test net की जगे यहाँ पर पाई मेनेट भी दिखाई देगा पाई नेट वॉलेट के अंदर लाइव होने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर पाई मेनेट और यहाँ पर टेस्ट नेट दोनों दिखाई देंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रह होगा जीरो पाई तो यहां पर अभी तक हैंगा मेरे फाई कोई है वह गुख़ुकि के उशक अपडेट जब सभी लोगों के लिए आज आएगी तो आपको लाइव यहां पर केवर शी में करके भी बिखा जाएगी तम बात करते हैं किस परकार्ष हम अपने यहां पर पाई कोन को आप पूरा रिकोर देख पाएंगे ब्लोग चेन पर तो इसके लिए आपको कशिम्पली यहां पर अपना जो भी पबलिक की है जी है आपकी जीओ भी पबलिक की है उसको यहां शेप को और पर आपको दिखाए देगी टेस्ट जाना है पाई ब्लोक्चेन के अंदर तो हम चलते अब यहाँ पर पाई ब्लोक्चेन के अंदर उसको यहाँ पर पेश्ट करते हैं पाई ब्लोक्चेन के अंदर उसके बाद हमारा पूरा रिकोर्ड यहाँ पर पाई ब्लोक्चेन के अंदर दिखाई देगा तो चलिए बेग चलते हो और ब्लोक्चेन को ओपन करते है एक बार फिर से पाई ब्लोक्चेन को हमने वापस ओपन कर लिया है तो यहाँ पर आपको दिखाए दियाicherung जितने भी हैंदे मिनेट के अंदे अपने Pi wallet की जो अपनी private यानि जो अपनी public की थी तो उस public की को यहां पर आपको paste कर दियाना है यहदि आपने कहीं पर भी transfer नहीं किया अपने Pi कोन का या test Pi का तो भी कोई बात नहीं यहां पर आप कलिक करेंगे तो भी आपका पूरा record आपको दिखाए देगा अपनी Pi blockchain के हमें कोई problem भी नहीं होगी तो यहाँ पर मैं जो address copy किया था वो यहाँ पर paste कर दिया हूँ इसके बाद यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा होगा यहाँ पर search का icon तो इसके ओपर आपको simply click कर देना है तो यहाँ पर मैं भी click करता हूँ यहाँ पर कुछ process हो रही है जो भी आपको यहाँ हमारे चैनल पर process बताई जाते है बिल्कुल इस्टे बाइस्टे बहुत ही आसानी से बताई जाती है ताकि आप भी इसे simple कर पाए और यहाँ पर आपको कोई परकार की problem भी नहीं हो तो यहाँ पर सब कुछ अपना record देख सकते हो यदि आपने कहीं पर भी टेस्ट पाई या minute के अंदर कहीं पर भी transfer नहीं किया है तो भी आप अपना यहाँ पर public की है वो डाल कर यहाँ पर आप पूरा यहाँ पर check out कर सकते हो तो यहाँ पर अपनी public की गालते आपके सामने कुछ ऐसा enterprise खुल गया होगा मैंने यहाँ पर मेरे पास अभी 100 टेस्ट पाई है मैंने भी यहाँ पर किशी के पास अभी transfer नहीं किया है यदि आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं आप किस परकार अपने पाई कॉन को टेस्ट करेंगे वो यहाँ पर वीडियो भी और बना दूँगा क्योंकि आप लोगों को किशी परकार की confusion नहीं होना चाहिए आज के लिए बस इतना ही मैंने यहाँ पर आप लोगों को पूरी step by step पूरी information बता दी है कि किस परकार आप अपने पाई कॉन का यहाँ पर पूरी इस्ट्रीक दे सकते यानि पूरा record दे सकते आप किशी कभी यहाँ पर record दे सकते है बस आपको उसकी public की पता होने चाहिए यहाँ पर आप बहुती आसानी शे पूरा transaction देख पाएंगे पाई blockchain के अंदर तो यहाँ पर मैंने इस information आपको दे दिये information केशी लेगी comment box मा जरू बताना और वीडियो को भी like जरू कर देना आज के लिए बस इतना ही और चैनल पर पहली बार रहे हो तो चैनल को subscribe जरू कर देना